मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे पंचक कब से कब तक रहने वाला September 2024 में। पंचक की जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों पंचक कब से कब तक है ये जानने से पहले ये जानना आवश्यक है कि पंचक होता क्या है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, सभी ग्रहों में सर्वाधिक गतिशील ग्रह जो है वो कौन से है? चंद्रमा है। क्योंकि सभी ग्रहों को सूर्य के चक्कर लगाने होते हैं और चंद्रमा को पृथ्वी का चक्कर लगाना होता है। तो पाथ जो है, रास्ता जो है चंद्रमा का सबसे छोटा है, तो एक राशि से दूसरे राशि में चंद्रमा इसी कारण जल्दी से प्रवेश करते हैं। तो ऐसे में जब चंद्रमा का आगमन कुंभ ग्यारहवीं और बारहवीं राशि कुंभ और मीन राशि में होती है तो पंचक का निर्माण होता है। ये एक अशुभ मुहूर्त इसमें बनता है। लगभग एक राशि में चंद्रमा सवा दो दिन तक रहते हैं, तो सवा दो दिन कुंभ के और सवा दो दिन मीन के, लगभग लगभग साढ़े चार दिन का पंचक होता है। इसमें किसी प्रकार का मांगलिक कार्य करना वर्जित है। अविवाहित लोगों की विवाह की बातें भी इस समय में नहीं की जाती है। नए घर का निर्माण कार्य आरंभ करना, छत ढालना भी इस समय वर्जित होता है। अगर पंचक के समय किन्हीं व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाए तो उनके अंतिम संस्कार में विशेष सावधानियां बरतनी पड़ती हैं। तो आइए अब जान लेते हैं September 2024 में पंचक कब से कब तक रहने वाला है। तो पंचक आरंभ होगा रविवार 15 सितंबर को रात्रि के चार बजकर सोलह मिनट से और इसकी समाप्ति होगी शुक्रवार 20 September 2024 को दिन के नौ बजकर छब्बीस मिनट पर। जो पंचक रविवार को आरंभ होता है ऐसे पंचक को रोग पंचक कहते हैं। ये जो साढ़े चार दिन का समय होता है वो विशेष रूप से सर्व कष्टकारक होता है। तो इसमें किसी भी प्रकार का नया या मांगलिक कार्य करने से बिल्कुल आपको बचना चाहिए। ये अच्छा पंचक नहीं माना जाता है। तो मिलते हैं इसी तरह की किसी अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक आप देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।